The coordination geometry around the manganese in decacarbonyl dimanganese is, देखिए basically M N two C O ten, ये क्या हो गया? डेका कार्बोनिल डाई मैंगनीज। इसको कभी कभी आपको डाई मैंगनीज डेका कार्बोनिल भी लिखा हुआ हो सकता है, ठीक है। अब देखिए आपको पता ही होगा फिलहाल तो इस जो इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है कि दो एम एन होंगे और इन सब के तरफ पांच पांच आपके सी ओ होते हैं, ओके, कार्बोनिल कंपाउंड्स के, समझ में आया आपको, ठीक है। तो अगर आप गौर से देखोगे एक जो मैंगनीज है वो कितने बॉन्ड बना रहा है, एक दो तीन चार पांच तो सीओ के साथ और एक मैंगनीज के साथ छह। समझ में आया? इतना समझ में आ रहा है आपको? सो, अब जैसे ये है, अब ध्यान से देखिए जो एम एन है उसका कॉन्फ़िगरेशन हो गया three D five four S two, यानी अगर आप वन टू थ्री फोर ये हो गया तो वन टू थ्री फोर फाइव तो ये हो गया थ्री डी फाइव, और जो फोर एस में हो गया टू इलेक्ट्रॉन्स। लेकिन जब आप इसकी बात करते हो M N two C O ten की, यानी जो कार्बोनिल है सी ओ, ये क्या है? स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, तो ये पुश कर देगा इसके इलेक्ट्रॉन्स को। अभी मैं एक एम एन की बात कर रहा हूं, यानी फर्स्ट एम एन की। ध्यान से सुनिएगा गाइस, आराम से समझ में आ जाए आपको। तो पेयरिंग इलेक्ट्रॉन्स की हो जाएगी, करेक्ट। तो सी ओ जीरो है तो यार one two three four five six seven electrons pair करने हैं, तो one two three four five six and एक एक ही हो गया सेवन। ध्यान से देखना। सिमिलरली जो सेकंड एम एन है उसका भी ऐसे ही होगा, one two three four five six and seven, ठीक है। अब देखिए गौर से देखिएगा, अब इसमें क्या होगा, आपको पांच तो सीओ जोड़ने हैं, करेक्ट, पांच आपको जोड़ने हैं इसमें सीओ और एक एम एन का बनाना है। अब कैसे बनेगा देखिए, जो ये एक एक इलेक्ट्रॉन है दिख रहा है आपको, इसका तो एम एन का ये बॉन्ड बन गया, यानी ये वाला, और एक एक सीओ यहाँ पे जुड़ गए, एक दो तीन चार पांच। सिमिलरली जो ये दूसरे एम एन के सीओ थे ये यहाँ जुड़ गए, वन टू एक ये वाला हो गया है ना, फाइव हो गए। तो अगर आप देखोगे तो इसमें क्या क्या इन्वॉल्व हो रहा है, ये वाला हो रहा है, करेक्ट, यानी D two S P three. तो इसकी अगर आप हाइब्रिडाइजेशन पूछेंगे सेंट्रल एटम की तो क्या होगी, D two S P three, इसका मतलब ऑक्टाहेड्रल, करेक्ट। सो जो आपका ऑप्शन नंबर वन है will be your final answer.